नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Mahendra Dogney, motivational speaker और Life coach, और आज जो है हमारी क्लास है सातवें नंबर की। सबसे पहले रिक्वेस्ट कर लेता हूं उन सभी नए भाई बहनों से जो कि हमारी क्लास पहली बार देखने आए हैं, आप चले जाइए हमारी यूट्यूब की प्लेलिस्ट पर। बहुत ही सिंपल होता है, कई लोग बोल रहे हैं कि भैया ये कहां मिलेंगे सारे के सारे वीडियो। यूट्यूब में हमारे चैनल में जाइएगा, वहां पर आपको प्लेलिस्ट मिलेगी, वहां पर share market की प्लेलिस्ट मिलेगी और आप वहां जाकर हमारे सारे वीडियो एक नंबर से ये सातवें नंबर तक के सारे वीडियो एक साथ देख लीजिए, क्योंकि सातवें नंबर पर देखेंगे तो आपको इतना मजा नहीं आएगा जितना सभी लोगों को मजा आ रहा है जो एक नंबर से क्लासेस देख रहे हैं। तो सबसे पहले आप एक नंबर से देख के आइए, दो तीन चार पांच छह, और उसके बाद इसको देखिएगा, मजा आ जाएगा। दूसरी चीज, यदि अभी तक आपने टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं किया है, क्योंकि बहुत सारे लोग कर चुके हैं और उनको मैं धीरे धीरे करके जो चार्ट पैटर्न बनते हैं, जो कैंडलस्टिक पैटर्न बनते हैं निफ्टी में, वो भी मैं सेंड करते रहता हूं और धीरे से अभी तो बहुत एडवांस लेवल की चीजें आने वाली वहां पर, तो टेलीग्राम ग्रुप जल्दी से ज्वाइन कर लीजिए। और तीसरी और सबसे इंपॉर्टेंट चीज कि यदि अभी तक आपने फ्री डीमेट अकाउंट नहीं खुलवाया है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, डीमेट अकाउंट खुलवा कर रखो। अगले दस पंद्रह दिन में कोई कमाल की चीज होने वाली है जो टेलीग्राम ग्रुप पर आपको पता चल जाएगी, और बहुत ही जल्दी हम लाइव भी आने वाले हैं। तो यदि आप चाहते हैं कि मैं लाइव आकर आपको कोई ट्रेनिंग दूं, सिखाऊं फ्री ऑफ कॉस्ट, तो चलो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दो और लाइक तो करते शुरू में ही लाइक कर दिया करो यार, ये कहने की बातें नहीं है, अपने दोस्तों को शेयर कर दिया करो। चैनल पर नए हो, सब्सक्राइब नहीं किया है वो भी कर लीजिए। चलिए तो शुरू करते हैं psychology, आज का जो टॉपिक है जो सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है। लेकिन शुरू करने से पहले एज ऑलवेज प्रणाम कीजिए हमारी कम्युनिटी को। हमारी कम्युनिटी का नाम है अ मॉन्क ट्रेडर, है ना। हमें एक ट्रेड की तरह मॉन्क करना है, ट्रेड लाइक अ मॉन्क। क्यों? क्योंकि हमें पेशेंसफुल बनना है, ग्रीड नहीं अपने अंदर आने देना है, हमको नॉलेज विजडम चाहिए जो हमें अच्छा ट्रेडर या stock market में अच्छा परफॉर्म करने के लिए मदद करेगी। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, psychology एक ऐसा टॉपिक है जो कि मुझे भी लगता था कि यार सीख लेंगे तो बड़ा ही आसान है, क्योंकि लाइफ में मैंने बहुत सारी चीजें की है। ठीक है, मेरे पिताजी मैकेनिक हैं, तो मैंने करीबन करीबन बचपन से जवानी तक हर दिन मैं अपनी शॉप पर गया हूं। गैरेज था हमारे पिताजी का, तो वहां पर गया हूं और तीन साढ़े तीन साल तो मैंने खूब मेहनत की है गैरेज के अंदर। मतलब प्रॉपर मैं गैरेज में ही उतर गया था ट्वेल्थ के बाद। तो मैं सुबह आठ बजे जाता था, शाम को आठ बजे वापस आता था अपने गैरेज से। मतलब मैंने बहुत मेहनत की है, वो सीखा मैंने। फिर मैं कॉम्पिटिशन एग्जाम की तैयारी करता था नाइन्थ क्लास से ट्वेल्थ क्लास तक। ट्वेल्थ क्लास में मेरा स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में सिलेक्शन हुआ। उसके बाद एक दो साल मैं घर से बाहर रहा, है ना। उसके बाद मैंने अपनी खुद की कोचिंग स्टार्ट की जिसको पांच साल सक्सेसफुल चलाया। उसके बाद मैंने यूट्यूब करियर शुरू किया, उसको पांच साल बहुत सक्सेसफुल चलाया। तो मुझे लगता था कि ये ट्रेडिंग वेडिंग क्या है, ये तो बड़ा आसान होगा, इतनी सारी चीजें सीखी है। साथ ही साथ मैंने म्यूजिक सीखा है, दो साल मैंने इंडियन क्लासिकल म्यूजिक सीखा है, मैंने गिटार खुद से सीखा है, मैंने फ्लूट बजाना खुद से सीखा है, और भी ऐसी कई सारी चीजें मैंने खुद से सीखी है। तो मुझे क्या लगने लगा या मुझे क्या लगता था कि ट्रेडिंग क्या चीज है यार, इतनी सारी चीजें हमने सीखी है तो ट्रेडिंग भी बड़ी ही आसानी से सीख जाएंगे। मुझे लगा था कि नॉर्मली जैसे सभी चीजों को सिर्फ प्रैक्टिस कर करके सीखते हैं ना, इसको भी ऐसी प्रैक्टिस करेंगे, क्लासेस ले लेंगे, पढ़ लेंगे, खूब सारा पढ़ लेंगे और सीख जाएंगे। लेकिन मैं इस बार गलत साबित हुआ। क्यों गलत साबित हुआ? क्योंकि कई सारे लोग कह रहे थे कि भैया बहुत सारी चीजें जरूरी है स्टॉक मार्केट में, लेकिन 70% से भी ज्यादा psychology पर काम करना होगा और psychology को इंप्रूव करना होगा। मैं समझ नहीं पाया कि psychology इंप्रूव करना क्या है। मैं तो मोटिवेशनल स्पीकर हूं, psychology तो वैसे ही इंप्रूव रहती है, है ना, हमारे इमोशंस हमारे कंट्रोल में होते हैं, ऐसा लगा था मुझे। लेकिन जैसे ही हम मार्केट के अंदर आए, प्रभु जी ने हमको अपने साक्षात्कार करवा दिया कि भैया यहां पर चीजें अलग होने वाली है। और वही सबसे इंपॉर्टेंट चीज है। यदि अभी तक भी आपको लग रहा हो ना कि चार्ट पैटर्न, कैंडलस्टिक पैटर्न, ये पैटर्न, वो ट्रेडिंग सेटअप, ये सब कुछ इंपॉर्टेंट है, तो ये सिर्फ 10-20% ही है, बाकी 70 से 80% आपका माइंडसेट, आपकी psychology है। आज आपको समझ में आने वाला है कि क्या-क्या दिक्कतें होने वाली है। तो मैं आपको ट्रेडिंग जो है स्टॉक में हम शुरू करने वाले हैं, उसको शुरू करने वाले हैं, लेकिन उससे पहले मैं आपको जो 2-3 चैप्टर अभी आने वाले हैं ये आपके लिए बहुत ज्यादा जरूरी है, क्योंकि वो 80% यदि कंप्लीट नहीं हुआ तो ये 20% हम जितना भी ज्यादा सीख लें, कितने ही सेटअप दे दूं मैं आपको, कितनी ही नई चीजें सिखा दूं, आप मार्केट में टिक ही नहीं पाएंगे। और उसका बड़ा कारण क्या है? psychology. देखो, सीखना, आज का वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, और कितना इंपॉर्टेंट है कमेंट बॉक्स में कर, बता, बताना आप मुझे। सबके पास सेम चार्ट है। आपको क्या लगता है कि जो मैं आपको पढ़ा रहा हूं सबको नहीं पता? कोई मैं आपको अलग से कोई चीज पढ़ा रहा हूं जो किसी को नहीं पता होगी? अरे भैया, सबके पास सेम चार्ट है, सेम पैटर्न है, सेम सेटअप है, कोई बहुत ज्यादा अलग सेटअप नहीं है। कोई बोल रहा हो ना अरे मेरे पास ऐसी स्ट्रेटेजी है जो दुनिया में किसी के पास नहीं है, तो भाई साहब यदि उसके पास ऐसा कुछ होता ना तो वो बिल गेट्स वो खुद ही होता, या वॉरेन बफे वो खुद ही होता, ऐसे बोल नहीं रहा होता, आपको पढ़ा नहीं रहा होता। तो सिंपल सी चीज है, सबके पास सेम ही चीज है। तो भैया समझने की कोशिश कीजिएगा, तो कुछ ही लोग क्यों पैसे बना पाते हैं, सारे के सारे लोग पैसे क्यों नहीं बना पा रहे हैं, उसका जो कारण है आपकी psychology. psychology ही सबसे बड़ा कारण है, सबसे इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगी आपकी psychology. क्यों क्यों ऐसा होता है? क्योंकि आपको जानने की जरूरत है, मार्केट का जो कोर्स है वो सिर्फ 2 महीने में हो जाएगा। ये 2-3 महीने में आपको सारी चीजें पढ़ा सकता हूं मैं, और भी एडवांस लेवल पर जाऊंगा, 1 महीने 1.5 महीने के अंदर रात दिन करके मैं आपको पढ़ाना चाहूंगा, सब कुछ पढ़ा दूंगा। कई सारे भाई बहन कह रहे हैं ना कि सर हर दिन क्लास डाला करो। अरे हर दिन क्लास मैं डाल सकता हूं, लेकिन इसलिए नहीं डालता हूं क्योंकि आप 2-3 दिन उस चीज की जो मैंने आपको सिखाई है उसकी प्रैक्टिस तो करो।
प्रैक्टिस ही नहीं करोगे, आप सारी की सारी चीजें एक साथ सीख लोगे, उसको मार्केट में देखोगे ही नहीं, प्रैक्टिस ही नहीं करोगे, तो आपको क्या लग रहा है आपको आ जाएगी? आप बहुत बड़ी गलतफहमी में हैं। जब तक जो चीजें सिखाई जा रही है वो पैटर्न, वो कैंडलस्टिक पैटर्न, वो चार्ट पैटर्न, वो ट्रेंड लाइन, वो सपोर्ट, वो रेजिस्टेंस, जब तक आप बार बार मार्केट के अंदर नहीं ढूंढेंगे आपसे ट्रेडिंग होगी ही नहीं है। स्टॉक मार्केट में आपको कुछ नहीं बनेगा यदि आप उसकी प्रैक्टिस नहीं करते हैं। तो स्टॉक मार्केट का कोर्स करने में तो सिर्फ दो महीने तीन महीने लगते हैं, लेकिन psychology को इंप्रूव करने में किसी किसी को महीनों लग जाते हैं, किसी किसी को सालों लग जाते हैं, और कई सारे ऐसे लोग भी मिलेंगे जो कहेंगे मैं पांच साल से कर रहा हूं, मैं दस साल से कर रहा हूं, प्रॉफिट क्या है? जीरो बटा सन्नाटा, मतलब वो कॉस्ट टू कॉस्ट पर ही है या लॉस में ही है, या प्रॉफिट भी बनाया होगा तो इतना सा प्रॉफिट बनाया होगा और दिखाते इतना सारा होंगे। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, अब आपको धीरे धीरे समझ में आ रहा होगा कि जब मैं इतनी बड़ी बड़ी बात कर रहा हूं कि कोर्स तो एक दो महीने में हो जाएगा, तीन महीने में हो जाएगा, लेकिन psychology को इंप्रूव करने में छह सात साल लग जाएंगे, है ना। जो अच्छी psychology है उसको इंप्रूव करने में बहुत टाइम लगता है, लेकिन हम इनिशियल लेवल पर अर्निंग शुरू कर देते हैं, मतलब छह महीने, साल भर, डेढ़ साल, दो साल के अंदर एक छोटी जो psychology है वो अच्छी हो जाएगी, मतलब आपकी अर्निंग शुरू हो जाएगी। लेकिन एक जो बड़ा माइंडसेट होता है, क्योंकि जब आपके पास बहुत सारा पैसा आएगा तो आप सोचेंगे कि यार कुछ तो नहीं करना, बस लॉट ही तो बढ़ाना है, लॉट बढ़ा के मैं पैसे ज्यादा कमा लूंगा। लेकिन भाई साहब वहां पर भी एक लॉट से जब चार पे जाओगे ना, और चार से दस और दस से बीस पर जाओगे ना, आपकी हालत टाइट हो जाएगी। आप वहां पर जो पीएनएल होगा उसको देख के रह ही नहीं पाएंगे। तो उसमें भी psychology को इंप्रूव करना होता है, मतलब यहां पर हर एक स्टेप जो आगे बढ़ेगा ना उसमें अपनी psychology को इंप्रूव करना पड़ेगा। और आज का जो कोर्स है, आज की जो क्लास है, वो बहुत इंपॉर्टेंट इसीलिए है। देखो समझना, इस मार्केट में इस मार्केट में आप चार हिस्सों में आगे बढ़ेंगे। ये जो पूरा का पूरा मार्केट है ना, तो आज चार हिस्से बता रहा हूं, आप अपने आप को देख लेना कि आप वर्तमान में किस हिस्से में हो और आपको चौथे हिस्से तक आने में क्या-क्या चीजें लगेगी। बहुत इंपॉर्टेंट क्लास है ये, मिस मत कर देना एक भी बात को। अब चार हिस्सों में कैसे आगे बढ़ेंगे, देखो पहला हिस्सा क्या है, ये है पहला हिस्सा। पहला जो हिस्सा होता है ना, उसमें व्यक्ति क्या करता है, psychology कैसी होती है वो समझा रहा हूं। पहले हिस्से में क्या होता है, एक इंसान आता है स्टॉक मार्केट के अंदर दो चीजें लेके, घमंड और पैसा, है ना। हर इंसान, अच्छा इसमें यह बात समझ लेना कि यदि मैं हूं तो मैं अलग हूं आप लोगों से, या आप हो तो आप मुझसे अलग हो, बिल्कुल नहीं। जो मेरी psychology है वही आपकी है, आपकी जो है वो मेरी है। हम सबके सब स्टॉक मार्केट में ऐसे ही आते हैं। अब आपको क्या लग रहा होगा, एक डेढ़ साल पहले जब मैं मार्केट में आया तो मेरे पास पैसा नहीं होगा, अरे बहुत पैसा था मेरे पास, है ना। लेकिन मैंने एक अच्छी चीज ये की कि मैंने पूरा पैसा मार्केट को नहीं दिखाया। ये मुझे लगता है कि मेरे बारे में मेरी सबसे अच्छी चीज रही, क्योंकि अब लगता है कि अच्छा हुआ मैंने सारा पैसा नहीं दिखाया। मैंने शुरुआत की थी सिर्फ एक लॉट से, मैंने एक लॉट से शुरुआत की और उससे भी पहले मैंने स्टॉक से शुरुआत की, मैंने स्टॉक को खरीदना बेचना शुरू किया और जब मुझे लगा कि हाँ ये धीरे धीरे समझ में आ रहा है, तब मैं ऑप्शन के अंदर कूदा था। तो आप घमंड लेकर आते हैं, है ना। मुझे भी घमंड था कि यार मैं तो मोटिवेशनल स्पीकर हूं, मेरी psychology तो अच्छी है, मुझे फियर और ग्रीड आएगा ही नहीं, कोई दिक्कत नहीं, मेरे पास तो पैसा भी बहुत सारा है, तो मैं एक एक प्लॉट से खरीदूंगा बेचूंगा, तो मुझे कोई ग्रीड भी नहीं है, बहुत ज्यादा पैसे की जरूरत भी नहीं है, क्योंकि अदर सोर्स ऑफ इनकम भी है मेरे पास और मेरे अंदर फियर भी नहीं है, डर भी नहीं लगेगा। लेकिन मार्केट आपको असलियत दिखाता है, आपके अंदर फियर भी आएगा, आपके अंदर ग्रीड भी आएगा। और कब आएगा मैं सिखा रहा हूं आपको, समझा रहा हूं। तो इंसान जब पहली स्टेप में, और ये सबके साथ होता है, इस बात को याद रखिएगा, फिर से समझा रहा हूं कि मैं Mahendra Dogney मोटिवेशनल स्पीकर हूं, इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कि ये मेरे साथ नहीं होगा। पहली स्टेप मेरी भी यही थी कि मैं घमंड और पैसा साथ में लेकर आया मार्केट के अंदर। ये बात अलग है कि मैं कम पैसा लेके आया, बहुत ही बहुत ही छोटा अमाउंट लेकर आया कि मार्केट ले भी जाएगा इस अमाउंट को तो मुझे कोई तकलीफ नहीं होने वाली है, है ना। घमंड किस बात का कि हम मोटिवेशनल स्पीकर है तो हमको तो कोई दिक्कत होने नहीं वाली है, लेकिन ऐसा नहीं हुआ, ठीक है। इसके बाद क्या होता है, ग्रीडी होकर आएगा या फिर फियरलेस होकर आएगा। समझना, चार पॉइंट है यहां पर। क्या, एक तो घमंडी होकर आएगा, ईगो लेकर आएगा, दूसरा क्या लेकर आएगा, पैसे लेकर आएगा, उसके पास पैसे होंगे। ये दो चीज बहुत इंपॉर्टेंट है, आप सुनना और ध्यान से समझना, है ना। ग्रीडी होकर आएगा, ग्रीडी होकर आएगा क्या मतलब है, तुम सब लोग यहां पर क्यों हो पता है, क्योंकि तुम लोगों को लग रहा है कि share market के अंदर आएंगे और बहुत सारी क्लासेस देख ली है, महेंद्र सर की भी क्लासेस बहुत अच्छी लग रही है, मजा आ रहा है, अभी कुछ दिनों के अंदर ना अपन नोट छापने की मशीन बनने वाले हैं। फिर क्या होगा कि इधर से ऐसे ऐसे उड़ाते हुए दिखते हैं ना यूट्यूबर या share market के जितने भी लोग हैं, काफी सारे लोग कि मेरा पीएनएल ये है, मैं चलते चलते ये कर रहा हूं, मैं इतना कमा रहा हूं, तो आपको लग रहा है कि आप भी उनकी तरफ बस शुरू हो जाएंगे, लेकिन आपने उनके पीछे का दर्द नहीं देखा है। वो आज इतना पैसा क्यों कमा पा रहे हैं, क्योंकि उन्होंने डेढ़ साल, दो साल, तीन साल, चार साल, दस साल, बीस साल मेहनत की है और उस मेहनत, उस psychology को डेवलप किया है, उसके कारण आज वो आपको इतना अच्छे से दिखा पा रहे हैं कि भैया हम आज इतना कमा पा रहे हैं। हर व्यक्ति की इच्छा होती है यार, देखो दिखाना नहीं दिखाना ये गलत या सही का काम इसमें बात नहीं है। हर व्यक्ति की अपनी इच्छा होती है कि मैं जब ऐसा करूंगा तो मैं ऐसा, मेरे पास इतना आ जाएगा तो मैं ऐसा करूंगा। किसी का शौक होता है दिखाने का, किसी का नहीं होता है। अब जो मेन खिलाड़ी है ना share market के, जो share market के चला रहे हैं, उनके तो नाम भी नहीं पता होंगे आपको। जो आपको नाम पता है, हम तो सब एक प्यादे हैं, हम तो छोटे छोटे से खिलौने हैं। जो मेन है, किंग है, किंग मेकर है, वो तो कहीं अलग ही बैठे हुए हैं और वो कितना पैसा कमाते हैं आप और हम मिलकर सोच भी नहीं सकते। तो ग्रीडी होकर आएगा व्यक्ति कहां, share market के अंदर। कैसे आएगा, आप क्यों आए हैं share market में, क्योंकि आपको पैसे कमाना है, है ना। सारी की सारी इनकम यहीं से करनी है। आप सोच रहे हैं बस मैं करोड़पति बनने का जो सपना देखा था ना, तो पहले ऐसा होता था, एमएलएम को हम कहते थे ना कि भैया एक के साथ तीन जोड़ो, तीन के साथ और तीन जोड़ो, और वो एमएलएम की एक चेन बनती थी और वो ख्वाब दिखाते हैं, सपने दिखाते थे कि भैया आप करोड़पति रातों रात हो जाएंगे, तो कई लोग उसको जो बुरा कहते थे। तो लगभग सेम कहानी ये भी हो गई कि आप share market में इसलिए आए हैं क्योंकि आप क्या है, ग्रीडी। आपकी psychology क्या है, उसमें ग्रीड भरा हुआ है, क्योंकि आपको रातों रात अमीर बनना है, जबकि ऐसा कोई फॉर्मूला बना ही नहीं है जो रातों रात आपको अमीर बना देगा। बनाएगा लेकिन उसके लिए तपस्या लगेगी। तपस्या कितने सालों की लगेगी वो आपकी psychology के ऊपर, आपके ऊपर डिपेंड करेगा कि कितना ज्यादा टाइम लगेगा।
तो पहले आप क्या होंगे, ग्रीड लेकर आएंगे, ग्रीडी होकर आएंगे और फियरलेस होकर आएंगे। ये पहले ही स्टेप बता रहा हूं, अभी चार स्टेप बाकी है, ये सब पहले वाले में होने वाला है। घमंड लेकर आएंगे, पैसा लेकर आएंगे, ग्रीड लेकर आएंगे और फियरलेस होकर आएंगे। आपको लगेगा अरे भाई तेरे भाई का कोई कुछ बिगाड़ नहीं सकता, share market क्या कर लेगा, मैंने महेंद्र सर से सीखा है या फलाने सर से सीखा है, उन्होंने बहुत अच्छा सिखाया है, कोई कुछ नहीं बिगाड़ पाएगा, अपन तो इधर से पैसे कमाएंगे। आपको ऐसा लगेगा, मतलब आप फियरलेस होंगे, आपको लगेगा बस मैं ही हूं इधर का बादशाह, सबको तो आता नहीं है, उनको क्या पता कि ये पैटर्न काम करता है, उनको क्या पता कि ये स्ट्रेटेजी काम करती है, मैं उस स्ट्रेटेजी का यूज करूंगा और पैसा बनाना शुरू कर दूंगा। तो आप ये चार चीजों के साथ पहली वाली स्टेप में आएंगे। अब मार्केट बहुत शाना है, मतलब इतना शाना है, इतना शाना है कि उसको उसको सब कुछ पता है कि कौन कब आया है, कितने रुपए लेकर आया है, किस भाव में आया है। तो पहली वाली स्टेप में उसे पता है घमंड लेके आया है, पैसे भी साथ में लेके आया है और ग्रीड लेके आया है और उसको डर ही नहीं है। तो वो क्या करेगा, शुरुआत में आपकी चाल को पहचान लेगा और उसके बाद वो पहला जब ट्रेड लेंगे आप, दूसरा जब ट्रेड लेंगे आप, तो क्या करेगा पता है, आपको प्रॉफिट देगा और आपको psychology के एक ऐसे जाल में फंसाएगा कि बस आपको शुरुआत में लगने लगेगा अरे देख मैंने तो कहा था ना, ये देख मैंने 500 रुपए बना लिए, ये देख मैंने 1000 रुपए बना लिए, और वो आपको psychology में फंसाते जाएगा और आपको दिखाएगा हद करके कि आप ट्रेडर हैं, अरे बन गए हैं क्योंकि आप पैसा कमाना शुरू कर चुके हैं। लेकिन उसके बाद आपने 1000 कमाया, आपका 2000 लेके जाएगा, फिर आपका 500 कमाएंगे आप, फिर आपका 3000 लेके जाएगा, फिर आप 1500 कमाएंगे, आपका 6000 लेके जाएगा। ये सब पहले ही प्रोसेस में होगा। ये जितनी भी बातें मैं बता रहा हूं ये सब कुछ पहले ही प्रोसेस में होने वाला है, इस बात को ध्यान में रखिएगा। यदि आपके साथ ऐसा हो रहा है मतलब आप psychology के गेम में फंसे हुए हैं पहले वाले चैप्टर में। चलो अब दूसरे वाले चैप्टर में आ जाते हैं। यहां से बहुत सारे लोग निकल जाएंगे। अभी हम एक चार्ट है आगे, वो बताएंगे कि किस स्टेप पे कितने लोग निकलते हैं। यहां पर बहुत सारे लोग निकल जाएंगे, बोलेंगे share market तो सट्टा है, जुआ है, इसमें कुछ नहीं होता है, कुछ नहीं रखा है, मेरा सारा का सारा पैसा लग गया। शुरू में तो दिया था लेकिन बाद में सारा का सारा पैसा चले गया। यहां पर करीबन करीबन सत्तर, साठ सत्तर प्रतिशत लोग निकल जाएंगे। अब जिनको गेम में आगे बढ़ने का मन है, हौसला है, उसने कहा नहीं भाई मैं छोड़ूंगा नहीं, फिर क्या होने वाला है ध्यान से सुनना। फिर आएंगे आप स्टेप नंबर 2 पर। स्टेप नंबर 2 पर क्या होगा, देखिए आप स्टेप नंबर 2 में विनम्रता लेकर आएंगे। पहले क्या लेकर आए थे आपने? ईगो, घमंड कि भाई तेरा भाई ही करेगा। लेकिन दूसरे स्टेप में आप विनम्रता लेके आएंगे। ये दूसरा फेज होगा आपका लाइफ का। आप खुद में चेंज महसूस कर पाएंगे कि यार जो पहले मैं मार्केट में आया था ना वो अलग इंसान था, लेकिन अब मैं जो आया हूं ना बहुत अलग इंसान हूं। ये जिस दिन आपके अंदर होने लगे तो समझ लेना आपकी दूसरी स्टेप शुरू हुई है भाई साहब। अभी पहली खत्म हुई है, दूसरी शुरू हुई है। तो आप अपने आप को बताओ मुझे कमेंट बॉक्स में कि आप कौन सी स्टेप में हो। पहले चारों स्टेप देख लो। फिर क्या होगा, विनम्रता लेके आएंगे और ज्ञान लेकर जाएंगे। देखो पहले वाले में क्या है, घमंड और पैसा लेकर आएंगे। दूसरी वाली में क्या करेगा मार्केट, आपको विनम्र बना देगा और जो पैसा आपने खोया है ना, जो पैसा आपने खोया है ना, वो आपको ज्ञान देगा, है ना। तो ध्यान से सुनिएगा, मार्केट में सुबह जो व्यक्ति पैसा लेके आता है ना, वो शाम को ज्ञान लेकर जाता है। देखना समझना, जो व्यक्ति सुबह पैसा लेके आएगा वो ज्ञान लेकर जाएगा शाम को, और जो व्यक्ति सुबह ज्ञान लेकर आएगा ना, वो शाम को पैसा लेकर जाएगा। इस बात को नोट कर लेना। तो यहां भी दूसरी स्टेप में ऐसे ही होने वाला है कि आपने जो पैसा लगाया था पहले स्टेप में, उसने आपको ज्ञान दिया, और जो घमंड लेके आए थे वो विनम्रता में बदल जाएगा। लेकिन अब नीचे आपके साथ कुछ और होगा, वो समझ लीजिएगा। अब पहले आप कैसे थे? फियरलेस थे। देखो फियरलेस थे आप, आपको डर ही नहीं था किसी चीज का। लेकिन अब दूसरी स्टेप में आते आते आपको ट्रेड लेने में डर लगने लगेगा। ध्यान से समझना, ये होगा आपके साथ। मैं आगे अभी क्यों नहीं पढ़ा रहा हूं, क्यों ये बता रहा हूं, क्योंकि इन सबको कैसे काबू में करना है वो सीखना है पहले। तो आगे क्या होने वाला है ये आपको पता तो होना चाहिए ना कि कोई व्यक्ति बच्चा प्लानिंग करता है कि भैया मेरे को बच्चा पैदा करना है, तो उसके पहले उसे पता तो होना चाहिए कि जब वो बच्चा होगा उसके बाद कौन कौन सी जिम्मेदारियां उसके पास आएंगी, किस प्रकार का फीलिंग आएगा, किस प्रकार से उसकी लाइफ बदल जाएगी। ये बात पैदा ये बात पता ही नहीं होगी यदि किसी व्यक्ति को, और वो बिना सोचे समझे, यदि बिना प्लानिंग के यदि कुछ इस प्रकार की चीजें करता है तो लाइफ में फिर बाद में क्या होने वाला है वो सिर्फ वो जान सकता है। इसलिए हम जो पैसा कमाने की शुरुआत करने वाले हैं तो उससे पहले की प्रोसेस जान रहे हैं कि आपके साथ होने क्या वाला है, बहुत गंदा गंदा होने वाला है, ठीक है। तो आप क्या होंगे फिर फियरफुल हो जाएंगे सेकंड वाले स्टेप में। अब क्या होगा कि पहले जब आप आए थे तो ट्रेड लेने में डर नहीं लग रहा था, वो जो क्लिक की बटन है ना, यदि आप लैपटॉप या कंप्यूटर पर क्लिक करते हैं उसमें डर नहीं लगता था, या फिर मोबाइल से करते होंगे तो ऐसे स्वाइप करने में डर नहीं लगता था पहली वाली स्टेप में। दूसरी वाली स्टेप आते आते आपके हाथ रुक जाएंगे या वो क्लिक नहीं होगा। आपसे क्या होगा, क्लिक करूं ना करूं, क्लिक करूं ना करूं। यदि ऐसा आपके साथ अभी हो रहा है तो समझ जाना आप स्टेप नंबर टू में हो। कौन सी स्टेप में हो? टू में हो। इसमें क्या हो गया, आप थोड़े से फियरफुल हो गए। क्यों फियरफुल हुए? क्योंकि आपके पास ज्ञान आया। तो अब आपके साथ ऐसा क्यों होगा? क्योंकि आप जो ज्ञान लेकर आए हैं ना, यहां पर आप बहुत सारा ज्ञान लेकर आएंगे, क्योंकि आपने पैसा दिया है तो आप सीखेंगे। आपको लगेगा आप सेकंड स्टेप में आ गए, आपने कहा नहीं यार भैया कुछ भी हो जाए मैं तो अच्छे से सीखूंगा और उसके बाद करूंगा। तो उसमें दिक्कत क्या होगी, आप थोड़े से फियरफुल हो जाएंगे, आप क्लिक क्लिक जो करेंगे उसमें डर लगेगा आपको, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, अभी तीसरे स्टेप में समझ में आ जाएगा। उसके बाद क्या करेगा, मार्केट में पहले क्या होते थे, आप बैठे रहते थे, अभी आप जल्दी भाग जाएंगे। पहले वाले स्टेप में आपको लॉस हो रहा है ना, आप बैठे रहेंगे क्योंकि आप ओवर कॉन्फिडेंस ओवर कॉन्फिडेंट लेकर आए थे, ओवर कॉन्फिडेंस लेकर आए थे, तो आपको पता रहेगा कि अरे मार्केट तो मेरी ही दिशा में जाएगा। आप ऊपर का खरीदेंगे, मार्केट नीचे जा रहा होगा, आप कहेंगे कभी ना कभी तो ऊपर जाएगा, होता है ना आपके साथ। या नीचे का खरीदा मार्केट ऊपर जा रहा है, आप क्या सोचते थे, अरे ऊपर जा रहा है कभी ना कभी तो नीचे आएगा, आएगा में क्या हो जाता है ऑप्शन जीरो, आपके पैसे खत्म। आप फिर परेशान कि ऐसा कैसे हो गया और तेरे भाई के साथ ऐसे कैसे हो गया, तेरे भाई को तो सब कुछ आता था। तो भैया सेकंड स्टेप में यह होने वाला है क्या, आप विनम्र हो जाएंगे, ज्ञान लेकर आएंगे, है ना, यहां पर थोड़े से फियरफुल हो जाएंगे, आपको ट्रेड लेने में फिर दिक्कत होगी। आपका जो psychology है वो ये कहेगा, या जो सबकॉन्शियस माइंड है वो आपको ट्रेड नहीं लेने देगा, है ना, ऐसे बटन दबाने नहीं देगा कि लू कि ना लू, लू कि ना लू, कंफ्यूजन में रहेंगे, ठीक है, और मार्केट से थोड़ा जल्दी भाग जाएंगे। ये दूसरी वाली स्टेप में है, यदि आप इस, इस स्टेप में है तो आप नीचे लिख के बताइए। तीसरी में क्या होगा, ठीक है, तीसरी वाली स्टेप में जो है मार्केट आपकी परीक्षा लेगा, क्योंकि अब आप दूसरी स्टेप पार कर चुके हैं। तो तीसरे स्टेप में क्या होगा, आप बहुत मेहनत करेंगे, बहुत मेहनत करेंगे, बहुत मेहनत करेंगे और सारे चार्ट पैटर्न, सारे कैंडलस्टिक पैटर्न, अपनी खुद की स्ट्रेटेजी, अपनी खुद की psychology, हर चीज को इंप्रूव कर लेंगे आप, ठीक। लेकिन मार्केट अभी भी पैसे नहीं देने वाला। तीसरी वाली स्टेप में क्या होगा, इस बात को ध्यान से सुनिएगा। मार्केट आपको ऐसे सामने खड़ा करेगा, ठीक है, जैसे मैं ये खड़ा हूं और मान लीजिए कि एक सेकंड के लिए मैं मार्केट हूं, है ना, या समझ लीजिए मेरे सामने मार्केट है, मेरे सामने मार्केट है, आप मार्केट है, तो मार्केट पहले क्या करेगा, मुझे इधर से जोर से तमाचा मारेगा, मैं खड़ा रहूंगा चुपचाप। मैं कौन हूं? आप, मतलब हम नॉर्मल व्यक्ति है। फिर मार्केट, मेरे को कुछ नहीं हुआ, मैं चुपचाप खड़ा रहा, हंसते रहा। फिर मार्केट दूसरे गाल पे जोर से तमाचा मारेगा, फिर भी मैं हंसता रहा, बस कुछ नहीं हुआ। फिर मेरे को इधर से फिर तमाचा, इधर से तमाचा, इधर से तमाचा, इतने चाटे मारेगा, इतने चाटे मारेगा। चाटे मारने का मतलब पता है ना क्या हुआ, इधर से एसएल देगा, उधर से एसएल देगा, इधर से पैसा ले जाएगा, उधर से पैसा ले जाएगा, कभी इस स्ट्रेटेजी में लेके जाएगा, कभी उस स्ट्रेटेजी में लेके जाएगा, आपको पैसे ही नहीं देगा, आपको चेक करेगा मार्केट, है ना। आप डिसिप्लिन के साथ आएंगे, आप स्टॉप लॉस भी लगाएंगे, तीसरी वाली स्टेप में आप सब कुछ करेंगे, सब कुछ फॉलो करेंगे, उसके बाद भी मार्केट आपको पैसा नहीं देगा। आपको क्या लग रहा था कि भैया अब तो मैंने सब कुछ फॉलो कर लिया है, अब क्यों नहीं पैसा दे रहा है मार्केट मुझे? क्योंकि मार्केट के आप तीसरे वाले चक्र में हो। आप सही सेटअप फॉलो करोगे, है ना, आप सारे रूल्स और रेगुलेशन फॉलो करोगे, आपकी psychology अच्छी हो जाएगी, आप प्रॉपर एसएल लोगे और आप कोशिश करोगे कि मैं टारगेट तक बैठूं, लेकिन उसके बाद भी आपकी परीक्षा जारी रहेगी। आपसे मार्केट एसएल ले लेगा लेकिन आपको टारगेट उतना नहीं देगा या छोटा मोटा टारगेट देगा। आपके जो एक्चुअल सेटअप है वो उस समय में थोड़ी देर के लिए काम नहीं करेंगे, थोड़ी देर के लिए। लेकिन जो इस तीसरी परीक्षा में पास हो गया, कितने ही चाटे मारे मार्केट ने, लेकिन उसके बाद भी प्रणाम करता रहा मार्केट को, झुक के खड़ा रहा और कहा कि आप मुझे कितना ही चाटा मार लीजिए लेकिन इधर से निकलूंगा नहीं, हारूंगा नहीं, हिम्मत तो हारूंगा ही नहीं, जितनी बार आप मेरे को गिराएंगे मैं उठ के खड़ा हो जाऊंगा और ईगो नहीं लाऊंगा कि कैसे मार दिया मुझे, अब तो मैं बताऊंगा मार्केट को, ऐसा नहीं। जब भी चाटा पड़ेगा, जब भी लात मार के फेंक देंगे मार्केट भगवान, आप हाथ जोड़ के हमेशा चेहरे पे स्माइल, ऐसा नहीं कि चाटे पड़ गए तो अभी दुखी हो गए, रो रहे, देखो मेरा मार्केट में कुछ नहीं हो रहा। तीसरे स्टेप में यही होगा और यही करना होगा कि कितने ही चाटे पड़ जाए, आप मार्केट भगवान के सामने ऐसे हाथ जोड़ेंगे और हमेशा जो भी चीज वो आपको दे रहे हैं, चाहे रिवॉर्ड दे रहे हैं चाहे आपको पेन दे रहे हैं, आपको दोनों ही कंडीशन में मार्केट के सामने विनम्र होकर झुक के खड़े होना है। जिसने इस तीसरी स्टेप को क्रॉस कर लिया उसके जीवन में आएगा चौथा और लास्ट स्टेप। तब आप एक ट्रेडर बन जाएंगे, तब आप एक ट्रेडर बन जाएंगे। ना आपके अंदर फियर होगा और ना ही ग्रीड होगा। मतलब समझना, फियर हो नहीं होगा का मतलब ये मत समझ लेना कि फिर आप डरेंगे ही नहीं। आपको पता होगा कि कहां डरना है और कहां नहीं डरना है, कहां ग्रीडी होना है, समझना, पूरा ग्रीड भी खत्म नहीं कर, होगा। कहां ग्रीडी होना है, कहां लेके भागना है और कहां ग्रीडी नहीं होगा होना है, यह भी आपको पता चल जाएगा। ना जल्दी भागोगे और ना लेट तक बैठोगे। ये कुछ गीता के किसी पार्ट जैसा नहीं लग रहा है आप लोगों को, है ना, कि मैं ना यहां का हूं ना वहां का हूं, है ना। कुछ चीज समझने की कोशिश करना, ना आपके अंदर फियर होगा, ना ग्रीड होगा, ना ही आप जल्दी भाग जाएंगे और ना ही आप लेट तक बैठे रहेंगे। मतलब आप एक बैलेंस की स्थिति में आ जाएंगे और तब बनेंगे आप एक असली ट्रेडर। लेकिन अभी वीडियो खत्म नहीं हुई है, ये तो वीडियो की शुरुआत है, अभी तो शुरू हुआ है वीडियो। अब असली psychology की चीजें सीखना शुरू करते हैं चार स्टेप के बाद। ध्यान से समझो, ये वीडियो इतना इतना ज्यादा वायरल कर दो कि हर एक व्यक्ति को psychology का असली मतलब पता हो, क्योंकि psychology के बहुत सारे वीडियो देखे होंगे लेकिन इस टाइप का वीडियो आपने कभी नहीं देखा होगा। कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताना कि वो चार स्टेप में से आप किसमें फंसे हुए हैं, मुझे जरूर बताइए। चलिए, ट्रेडिंग भावनाओं का खेल है, समझना, psychology को समझना। ट्रेडिंग जो है वो भावनाओं का खेल है और ट्रेड आपकी भावनाओं की परीक्षा है। जो पूरा का पूरा ट्रेडिंग है ना, वो पूरा इमोशनल खेल है, वो साइकोलॉजिकल खेल है, वो माइंडसेट का खेल है, है ना। मैंने कहा ना अस्सी, सत्तर से अस्सी प्रतिशत पूरा यही खेल है। उसमें psychology ही आएगी, उसमें इमोशन ही आएंगे, उसमें माइंडसेट ही आएगा। तो क्या है, ट्रेडिंग भावनाओं का खेल है, इमोशंस का खेल है। कभी फियर होगा, कभी आपको ग्रीड आएगा, कभी आप गिल्ट फील करेंगे, अलग अलग फीलिंग और इमोशन आएंगे। रात को रोएंगे कि भाई मेरे से क्या गलती हो गई, मेरे को पैसे क्यों नहीं मिल रहे, ये सब होगा आपके साथ। और ट्रेड जो है, जो ट्रेड लेते हैं ना आप, कि ये क्लिक किया ट्रेड ले लिया, वो आपके भावनाओं की परीक्षा है कि आप अपनी फीलिंग्स को कितना कंट्रोल कर पाते हैं। आप समझना खेल, ठीक है। जब ट्रेड आपके फेवर में जाएगा तो आपको ग्रीड आएगा कि यार ऊपर जा रहा है, अब बस ऊपर ही जाएगा, फट जाएगा, ये तो बीस हजार, इक्कीस हजार, बाईस हजार आज ही क्रॉस कर जाएगा। आपको कभी-कभी ऐसा लगेगा शुरू शुरू में, है ना। तो ग्रीड आएगा आपके अंदर जब फेवर पे जाएगा। तो क्या क्या इमोशन आ रहा है? जब आपके फेवर में गया मार्केट तो आपको ग्रीड आया, पहला इमोशन। जब आपके अगेंस्ट में जाएगा, जब आपके विपरीत में जाएगा तो आपको क्या आएगा, फियर आएगा, या फिर यहां पे आपको गुस्सा भी आ सकता है। कई बार लोग शुरुआती जो पहली वाली स्टेप होती है, जब अगेंस्ट में जाता है तो गुस्सा कर जाते हैं मार्केट से, और दूसरी वाली स्टेप आती है तो वहां पर क्या हो जाता है, उनको फियर आने लगता है, ठीक है। तीसरा वाला इमोशन क्या है, जब मार्केट में आप विन करेंगे, जब आप मार्केट में विन करेंगे, जीतेंगे, तो आपको प्राइड या ईगो आने लगेगा। कैसे? जो पहली वाली स्टेप है ना, उसमें आपको ईगो आने लगेगा कि अरे तेरे भाई ने देख आज पांच सौ कमाए, देख आज हजार कमाए, देख आज पांच हजार कमाए, है ना, ये ईगो आएगा। और दूसरी वाली स्टेप में क्या आएगा, आपको थोड़ा प्राइड आने लगेगा, आपको लगेगा कि यार चलो मैंने एक प्रॉपर सेटअप पे लिया या स्ट्रेटेजी के अकॉर्डिंग लिया तो मेरे को विन हुआ। चौथे वाले में क्या है, जब आप लॉस करोगे तो आपको सैड या गिल्ट फील होगा।
ये सारे के सारे इमोशन है, ये फील करने वाले हो अभी पंद्रह दिन के बाद मैं शुरू करने वाला हूं, मजा आएगा देखना। तो अभी ये सारे के सारे इमोशन, ये क्लास तो अपने दिमाग में छाप लेना, मतलब इसको तो सेव करके रख लेना, ये आपके जीवन की सबसे महत्वपूर्ण क्लास होने वाली है यदि आप नए बिगिनर ट्रेडर हैं और अभी तक या तो कॉस्ट टू कॉस्ट है या फिर लॉस मेकिंग ट्रेडर है, ये जीवन बदल देगी क्लास आपकी, ठीक है। तो ये चार चीजें हमेशा याद रखना कि क्या होने वाला है। फिर से वही बात कि हम प्लानिंग कर रहे हैं कि आपके साथ आगे क्या होने वाला है, आपको पहले ही पता होना चाहिए कि अगले पंद्रह बीस दिन के बाद ये आपके अंदर होना शुरू होने वाला है या कई लोगों को हो रहा होगा। आप समझना trading psychology का रहस्य क्या है। देखो ऐसी तो बहुत सारी चीजें सिखाने वाली है जो मैं आगे भी psychology के स्पेशल वीडियो बनाऊंगा उसमें सिखाऊंगा, लेकिन सबसे बड़ा रहस्य क्या है वो समझना है। इमोशन को इतना काबू करना है कि जब लॉस हो तो कम खोए और प्रॉफिट हो तो ज्यादा प्रॉफिट ले, बस। सबसे बड़ा psychology का पॉइंट यही है शुरुआत में। ऐसे तो बहुत सारे पॉइंट आएंगे, लेकिन सबसे बड़ा पॉइंट क्या है शुरुआत में कि आपको एक ही चीज ध्यान रखना है, अपनी psychology को इतना इंप्रूव करना है, मेंटल लेवल को इतना इंप्रूव करना है कि जो प्रॉफिट मेकिंग ट्रेडर और लॉस मेकिंग ट्रेडर में सबसे बड़ा डिफरेंस होता है वो क्या होता है कि जब उनको लॉस होता है, देखो ये लॉस हुआ तो इतना ही लॉस लिया, छोटा सा लॉस लेंगे वो लोग, बड़ा लॉस नहीं लेंगे, लेकिन प्रॉफिट होगा तो उससे दो गुना, तीन गुना, चार गुना प्रॉफिट लेंगे। ये सिंपल सा psychology है, उसके अंदर नियम है, उसके अंदर आप अपने दिमाग में छाप लो। और लॉस मेकिंग ट्रेडर, यदि आप भी ट्रेडिंग करते तो देख लेना आप यही करते होंगे, जब आप प्रॉफिट मिलता होगा तो इतना सा प्रॉफिट लेते होंगे, है ना, जबकि मार्केट बहुत ऊपर जा रहा है या बहुत नीचे जा रहा है, आप प्रॉफिट नहीं लेते हैं, आप छोटा सा प्रॉफिट लेके निकल लेते हैं, सौ रुपए, दो सौ रुपए, पांच सौ रुपए लेके निकल लेते हैं। लेकिन जब लॉस होता है तो आप एक बड़ा लॉस मार्केट को देते हैं, बड़ा पैसा मार्केट को देते हैं, और सिर्फ यही कारण है कि आप एक लॉस मेकिंग ट्रेडर हैं। इसको सिर्फ रिवर्स कर लो कि जब मार्केट आपसे लेगा तो आप मार्केट को छोटा पैसा दोगे, और जब आप मार्केट से लोगे या आपको देगा मार्केट, सीधी सी बात आप नहीं ले सकते, हमारी तो औकात नहीं है कि हम मार्केट से कुछ ले पाए। मार्केट जब आपको देने को राजी होगा, मार्केट प्रभु, मार्केट भगवान, तो आप उनसे कहिए थोड़ा सा ज्यादा दे दो, जितना लॉस किया था उससे दुगना तिगुना दे दो, बस इतना आपके लिए काफी है। तो ये सबसे बड़ी psychology है, इसको आप स्क्रीनशॉट लेकर रख लो। चलो समझना, ट्रेडिंग जो ट्रेडर होते हैं उनका सर्वाइवल रेट क्या है वो निकालते हैं। पहली स्टेप क्या होती है, ये वाली, मोस्ट ऑफ द ट्रेडर जो है स्टार्ट एक ड्रीम जो है पैसा कमाना है, ऐसा रिच बनने का ख्वाब लेके, देखो वन टू थ्री फोर और फाइव, ये पांच स्टेप में लास्ट में नंबर एक, एक सिर्फ एक ही परसेंट लोग बचते हैं। तो यहां पे सौ प्रतिशत लोग आते हैं। तो सौ प्रतिशत लोग क्या सोच के आते हैं, most traders start with the dream to get rich quick, कि जल्दी से अमीर होना है, इस सोच को लेके सौ लोग आते हैं मार्केट के अंदर, ठीक है। चालीस प्रतिशत traders quit after one month, 40% लोग, यदि 100 लोग आए तो 40 लोग क्विट कर देंगे, ठीक है। तीसरे स्टेप में 80% क्विट विद इन 2 इयर्स, एक से डेढ़ साल दो साल के अंदर 80% क्विट कर देते हैं। 7% रिमेन आफ्टर 5 साल, चार, चार से 5 साल के बाद सिर्फ जितने आए थे शुरू में उसके सात छह सात परसेंट रहते हैं, और वो छह सात परसेंट भी पूरे नहीं रहते, उसमें से भी सफलता जो है मात्र 1% ट्रेडर को मिलती है। इस बात को याद रखना। और इसका सबसे बड़ा कारण क्या है? ऐसा नहीं कि उनको कुछ ज्ञान नहीं है, उनको पैटर्न नहीं पता, कुछ भी नहीं है। सबसे बड़ा रोल जो शुरू में बताया था कि सबसे बड़ा खेल शुरू होता है psychology का, कि कोर्स तो आपका 1-2 महीने में हो जाता है, ये psychology को इंप्रूव करने में जो समय लगता है ना, वो समय इंसान नहीं देना चाहता। क्यों नहीं देना चाहता? चलो सीखते हैं, समझना। यदि मैं आपको बोलूं कि आपको एक रेस में हिस्सा लेना है और उसमें आपको हारना है, आपको हारना है, आपको हारना है, तो क्या आप ऐसी रेस में हिस्सा लेने के लिए तैयार होते हैं या होंगे? नॉर्मली आप अभी तो हां जवाब दे देंगे कि हां सर ले लेंगे, क्योंकि आपको इतना सिखाया जा रहा है। नॉर्मली कोई भी इंसान ऐसी दौड़ में नहीं दौड़ना चाहता जहां उसको पता है कि उसको हारना ही है, ऑलमोस्ट उसको हार अपने हाथों से स्वीकार करनी है। ऐसा इंसान के अंदर बिहेवियर ही नहीं होता। समझना, psychology समझना, ठीक है। तो इंसान के दिमाग में हारने की मानसिकता बनी ही नहीं है। ट्रेडर्स क्यों फेल होते हैं वो सबसे बड़ी psychology समझा रहा हूं। इंसान के अंदर ना नॉर्मली हमारा जो दिमाग है वो जीतने के लिए ही बना है कि किसी भी चीज में हमको बचपन से क्या सिखाया जाता है, तुझे रेस में जीतना है, तुझे क्लास में टॉप करना है, तुझे इसमें टॉप करना है, हर जगह हमको जीतना ही सिखाया गया है। हारने को बुरा माना जाता है। बहुत बड़ी psychology है ये, समझने की कोशिश करना। हारने को बुरा बताया जाता है, लेकिन ट्रेडिंग में इसका उल्टा है। हार आपको अपने हाथों से लेनी होती है, तभी तो लोग ट्रेडर नहीं बन पाते हैं, सिर्फ 1% ही बच पाते हैं। क्यों? क्योंकि भैया जो निजी जीवन में सिखाया गया है ना, ट्रेडिंग इससे पूरी उल्टी है। निजी जीवन में क्या सिखाया है आपको कि आपको हारना नहीं है, जबकि ट्रेडिंग में पता है क्या होता है, आपको अपने हाथों से हार को स्वीकार करना होता है, मतलब स्टॉप लॉस लेना होता है। ये बाद में बताएंगे हम, जिनको नहीं पता। हमें हमेशा जीत चाहिए या फिर हमें हमेशा सही होना है। देखो नॉर्मल psychology ह्यूमन की क्या होती है कि या तो हमको जीत चाहिए कि यार मैं जीत जाऊं, है ना, या मेरे को जीत मिले, या फिर जब किसी से कॉन्वर्सेशन होता है, डिस्कशन हो रहा होता है, तो आप हमेशा क्या उम्मीद करते हैं कि सब लोग मेरी बातें माने, मैं हमेशा सही साबित हूं। ये हमारी जनरल मानसिकता होती है। लेकिन stock market में या ट्रेडिंग में ये psychology नहीं चलती है, और क्योंकि ये बचपन से psychology हमारी बनी हुई है, इसी psychology को चेंज करने के लिए 6 महीने, साल भर, 2 साल, 5 साल लगता है। क्योंकि बचपन से यही तो है ना हमारे अंदर, क्या है कि भैया हमको जीतना है, यार मैं कैसे गलत बोल सकता हूं, या इसने मुझे कैसे गलत बोल दिया, या मैं कैसे गलत दिख सकता हूं। भैया मार्केट के अंदर आप गलत होंगे भी और होना भी पड़ेगा। जब 5 दिन 6 दिन आपको मार्केट पैसा देगा तो एक दिन आपसे लेगा भी, ये बात समझना। और आपको खुशी खुशी गले लगाना है उस हार को कि आज मेरा ऐसे लाया तो कोई दिक्कत नहीं है यार, 4 दिन 5 दिन मुझे पैसे मिले भी तो है। ये psychology डेवलप करना होगा। तो सिंपल सी बात, इस वाली स्लाइड से मैं क्या समझाना चाहता हूं कि हमारी जो मानसिकता है वो विनिंग वाली मानसिकता है, वो हमेशा सही होना चाहती है, लेकिन मार्केट में हमेशा ऐसा नहीं होता है। मार्केट कैसे चलता है अब देखिएगा।
समझना। जबकि ट्रेडिंग खेल ही हार और जीत का है। ट्रेडिंग जो है ना, खेल ही हार और जीत का। यहां हार भी चलेगी, जीत भी चलेगी, लेकिन जब जीतेंगे तो ज्यादा जीतेंगे, जो एक स्लाइड में बताया था, और हारेंगे तो थोड़ा पैसा देंगे, अभी मैं सिखा रहा हूं। स्टॉक मार्केट में हर दिन आपको अपने हाथों से हार लेनी पड़ सकती है, हर दिन लेनी पड़ सकती है। कभी कभी किसी ट्रेडर, अच्छा ट्रेडर है, सब कुछ ज्ञान है उसको, कभी कभी दो तीन दिन एसएल आ जाता है, दो तीन दिन लगातार आ जाता है, लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि वो अपनी स्ट्रेटेजी पे भरोसा करना बंद कर देता है, फिर वो जीतता भी है। जिसके लिए आपको हमेशा तैयार रहना होगा और दिमाग को भी तैयार करना होगा कि भैया इसमें अपने हाथ से ही हमको हार लेनी है। चलो आप समझना, सबसे इंपॉर्टेंट स्लाइड है ये, सबसे इंपॉर्टेंट स्लाइड है ये। सब कुछ काम बंद कर दो, दो मिनट के लिए फोकस इधर ही रखो। समझना, देखो जैसे मैंने दस दिन का एक ट्रेड का एग्जांपल लिया, क्या psychology इंप्रूव करना है वो समझना, ठीक है। इसमें आप पचास प्रतिशत बार हारे और पचास प्रतिशत बार जीते, पचास प्रतिशत जीते और पचास प्रतिशत हारे। अब आपको क्या लगता है, आप जीतेंगे कि हारेंगे? ध्यान से समझना, psychology कितनी इंपॉर्टेंट है ट्रेडिंग के लिए। पूरे पचास प्रतिशत बार आप हार रहे हैं और पचास प्रतिशत बार आप जीत रहे हैं। आपकी क्या होगी? आपको लग रहा होगा आपकी हार होगी, बिल्कुल भी नहीं, उसके बाद भी आप जीतेंगे ही। कैसे जीतते हैं ध्यान से सुनिएगा, psychology. आपको सिर्फ इतना करना है कि जब आप जीतेंगे तो मार्केट से हजार रुपए लेंगे, और जब आप हारेंगे, ये आपको नियम बनाना होगा, रूल बनाना होगा, इसी डिसिप्लिन को फॉलो करना होगा। आपको मार्केट को कहना होगा कि मार्केट भगवान, जब मैं हारूंगा तो मैं मार्केट भगवान को पांच सौ रुपए दूंगा, लेकिन जब मैं जीतूंगा, मैं अपने सेटअप पे जब जीतूंगा तो मुझे हजार रुपए चाहिए। इस पे अड़ना पड़ेगा आपको, अपने भगवान को मनाना पड़ेगा कि भगवान आप चाहो तो ये पांच सौ रुपए लेके जाओ, मुझे नहीं चाहिए ये पांच सौ रुपए, ले जाओ, लेकिन जब मुझे दो तो प्लीज मेरे को हजार ही चाहिए। आप समझना कि आपने दस ट्रेड किए, दस ट्रेड लिए, हम एग्जांपल ले रहे हैं, यहां पे एक से लेकर दस तक गिनती लिखी हुई है। पहले ट्रेड में आपके पांच सौ गए माइनस, ठीक है, पहले ट्रेड में क्या हुआ, आपके पांच सौ चले गए, दूसरे में भी पांच सौ चले गए, तीसरे में हजार आए, चौथे में पांच सौ गए, यहां पे हजार आए, हजार आए, पांच सौ गए, हजार आए, पांच सौ गए, हजार आए, पांच बार हजार आए और पांच बार पांच सौ गए। psychology को समझना, हजार कितनी बार आए, पांच बार, मतलब आपके कितने बने, पांच हजार रुपए बने, और गए कितने, पांच सौ रुपए, तो पांच बार पांच सौ रुपए गए थे, आपके गए कितने, पच्चीस सौ रुपए। पांच हजार में से जब माइनस करेंगे पच्चीस सौ को, तो आपके पास शुद्ध जो लाभ होगा, मतलब शुद्ध तो नहीं है, उसमें और भी चीजें जुड़ी माइनस होगी, लेकिन अभी के लिए समझाने के लिए पच्चीस सौ रुपए आपका प्रॉफिट होगा। पूरा खेल समझ लेना, यदि आपको share market में रहना है तो इस स्लाइड को समझ लेना, नहीं तो आप चले जाओ आज ही share market छोड़ के। यही होगा, यही सच्चाई है कि किसी दिन आएगा किसी दिन जाएगा। बस नियम क्या रखना है, जिस दिन आएगा उस दिन थोड़ा ज्यादा आए और जिस दिन जाएगा उस दिन थोड़ा ही जाए, है ना, एक रेशो में जाए। यही नियम रहेगा, हर दिन ये होगा, हर दिन आपके दिमाग को परेशान परेशानी होगी यदि आपकी psychology इंप्रूव नहीं होगी तो। और यदि एक बार psychology इंप्रूव हो गई तो इससे आपको डर नहीं लगेगा, अरे 500 जा रहा है ना जाने दे, और 500 गया जाने दे, और 500 गया जाने दे, फिर हजार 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 बैक टू बैक भी आएगा। तो यही होगा। आपको लग रहा है कि दसों के दसों ट्रेड में मेरी विनिंग होना चाहिए, मुझे जीतना ही है, नहीं होगा, भूल जाओ। ये तो बहुत, जब आप बहुत एक्सपीरियंस हो जाएंगे तब किसी वीक में किसी महीने में हो जाएगा तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन इस psychology के साथ मार्केट में आना नहीं है। यदि यहां पे पांच बार जीत होगी तो पांच बार हार भी मिल सकती है। इस रेशो को आप कितना इंप्रूव कर सकते हैं ये आपकी strategy, planning, rules, regulation, discipline पर डिपेंड करेगा, लेकिन शुरुआत तो ऐसी ही होगी, इस बात को याद रखना। और हो सकता है हारने वाले ज्यादा हो अभी शुरुआत में, जीतने वाले कम हो, तो भी चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है। चलो आगे बात समझना, कैसे करे psychology को ठीक, है ना। इसमें चार पॉइंट है, चार पॉइंट है। अब देखो इतनी सारी प्रॉब्लम बता दी कि ये प्रॉब्लम वो प्रॉब्लम, ऐसा होगा वैसा होगा, सब बता दिया, लेकिन ठीक कैसे होगा ये तो बताना पड़ेगा ना। तो ठीक कैसे होगा, ये चार स्टेप है उसके। पहला स्टेप, आपको अपने मेथड को ठीक करना होगा। मेथड को ठीक करने होने का मतलब क्या होता है कि आपकी जो भी स्ट्रेटेजी है, जो भी प्लानिंग है, जो भी आपका सेटअप है, पहले वो आपको क्लियर करना होगा कि भैया मैं इसी सेटअप पर ट्रेड करूंगा, चाहे वो प्राइस एक्शन हो सकता है, चाहे वो कोई इंडिकेटर हो सकता है, चाहे वो डिमांड सप्लाई हो सकता है, चाहे वो फिबोनाची हो सकता है, चाहे वो एलियट वेव की स्ट्रेटेजी हो सकती है। कुछ भी करिए पर एक पर ही करिए। ये बात आपको धीरे धीरे समझ में आएगी, अभी नहीं आएगी, हमको भी नहीं आती थी कि एक पर क्यों होता है, कि भैया बार बार हर चीज पर ट्रेड क्यों नहीं लेते हैं। ये आपको थोड़े समय बाद समझ में आएगा जब आप खुद ट्रेड लेना शुरू करेंगे। तो मेथड होना चाहिए और मेथड के अंदर भी एक ही स्ट्रेटेजी होना चाहिए जिसमें आपका एज हो और वो आपको खुद को बनानी पड़ेगी, कोई दे नहीं सकता आपको। दूसरी चीज, आपको मनी मैनेजमेंट करना पड़ेगा psychology को ठीक करने के लिए। पहले मेथड बनाना पड़ेगा, उसके बाद मनी मैनेजमेंट, कि आपके पास जितना भी पैसा है उसका एक बटे पांच हिस्सा या एक बटे चार चौथा जो हिस्सा होता है सिर्फ उसी को मार्केट में लेकर आना है। बाकी तीन हिस्से या चार हिस्से आपको मार्केट से बाहर रखना है, वो आपको अपने अकाउंट में डालना ही नहीं है, वो आपके पास रखे होना चाहिए आपके सेविंग अकाउंट में या कैश में। तीसरा, ये अभी बहुत डिटेल में सिखाने वाले हैं, इसकी क्लास अलग होगी। तीसरा, आपका माइंड मैनेजमेंट ठीक होना चाहिए। आपको हर चीज जो अभी सिखाई जा रही है या आप अपने एक्सपीरियंस से सीखेंगे या आपको अपने ट्रेड का जर्नल बनाना होगा, मतलब हर दिन लिखना होगा कि मेरे से ये गलती हुई, ये मेरा ये ठीक रहा, आज मेरे को फियर आ गया था इसलिए जल्दी निकल गया, आज मेरे को लालच आ गया था इसलिए मैं निकल नहीं पाया इसलिए वापस से लॉस आ गया, ये सब लिखना होगा। और चौथा जो है आपका रिस्क रिवॉर्ड जो रेशो है, जो अभी बताया था कि जब दोगे तो थोड़ा दोगे और लोगे तो थोड़ा ज्यादा लोगे, ये वाला रिस्क रिवॉर्ड थोड़ा अच्छा रखना होगा। ये चार चीजों को आपको इंप्रूव करना होगा अपनी psychology को ठीक करने के लिए। और ये एक दिन में ठीक हो जाएंगे क्या? बिल्कुल भी नहीं। यदि इसमें एक महीना, दो महीना, चार महीना, छह महीना, साल भर लग रहा है, लगने दो, लगने दो, लेकिन छोड़ो मत, हार मत मानो। अब लास्ट स्लाइड आने वाली है जो मैंने आपके लिए बनाई है, जो मैंने खुद ने लिखी है। चलिए लास्ट स्लाइड आज की, अ मॉन्क रूल। एक सन्यासी का क्या रूल है, एक सन्यासी बन के आप क्या रूल फॉलो करेंगे, देखना, ध्यान से देखना। जो भी व्यक्ति या जो व्यक्ति अपनी गलती नहीं देख सकता, पहली चीज बहुत इंपॉर्टेंट रूल बनाया आपके लिए, ये तो मैं कह रहा हूं कि वॉलपेपर बनवा के अपने घर चिपका दो, ये लो स्क्रीनशॉट ले लो और इसको वॉलपेपर बना के अपनी स्क्रीन पे रख लो, अपने अपने डेस्क पे रख लो, कहीं पर भी रख लो। जो व्यक्ति अपनी गलती नहीं देख सकता, देखकर गलती देख ली, देखकर उसे स्वीकार नहीं कर सकता, स्वीकार करके उसे सुधार नहीं सकता और सुधार के फिर से नई गलती करने के लिए तैयार नहीं हो सकता, वो इंसान कभी ट्रेडर नहीं बन सकता। ये मैंने आपके लिए लिखा है, ये कहीं से ढूंढा नहीं है, ये मैंने खुद ने आपके लिए लिखा है। क्या है फिर से सुन लो। जो व्यक्ति अपनी गलती नहीं देख सकता, क्या आप एक ऐसे इंसान हैं जिसको अपनी गलती दिखती ही नहीं है, जिसको सिर्फ दूसरों की गलती दिखती है? भाई साहब आज ही छोड़ दो share market, आज ही छोड़ दो स्टॉक मार्केट, क्योंकि स्टॉक मार्केट आपके लिए बना ही नहीं है। क्यों नहीं बना है? क्योंकि स्टॉक मार्केट वो भगवान है जो आपकी गलती, आपका आईना आपको दिखाएगा, हर बार, हर रोज दिखाएगा, हर पांच दस मिनट में दिखाएगा कि देख तू क्या है। तो पहले अपनी गलती को देखना सीखना होगा। तो जो व्यक्ति अपनी गलती नहीं देख सकता वो स्टॉक मार्केट में मत आओ, पहला ये फॉलो करना पड़ेगा। दूसरा, गलती तो देख ली, गलती तो पता है कि मेरे से ये गलती हो रही है, उसको स्वीकार ही नहीं कर रहा है। भाई साहब आप जैसे लोग भी मार्केट से हट जाओ, बहुत डुबा के जाओगे पैसा, सच बता रहा हूं। पहले वाले भी यदि ऐसा है, पहला आपका ऐसा है, आप सुधार लो या भाग जाओ। दूसरा, यदि ऐसा है कि आपने गलती तो देख ली पर आप स्वीकार ही नहीं करते, आप मानते ही नहीं हो अपनी गलती, तो भी आप मार्केट से चले जाओ। लेकिन जो दोनों चीजों को फॉलो कर सकता है वो आए तीसरी स्टेप पे कि स्वीकार तो कर लिया। कई लोग स्वीकार कर लेते हैं कि हाँ यार मुझसे ये गलती हो रही, मैं झूठ बोलता हूं, मैं चालाकी करता हूं, मैं लोगों को धोखा देता हूं, मानता हूं, लेकिन कल फिर गए और धोखा दे दिया, कल फिर गए और चालाकी कर दी, कल फिर गए और किसी का कुछ छुड़ा लिया, गलत काम कर लिया। मतलब आप स्वीकार तो कर रहे हैं पर उसे सुधार नहीं रहे हैं। जो लोग इस प्रकार के भी है वो भी मार्केट से चले जाएं, आपका बहुत बड़ा लॉस होने वाला है। पहली चीज गलती देखो, दूसरी चीज उसे स्वीकार करो, तीसरी चीज उसमें सुधार करो, और चौथी चीज सबसे इंपॉर्टेंट कि ये सब कुछ हो जाएगा उसके बाद भी आप एक नई गलती करने के लिए तैयार हो क्या, रिस्क लेने के लिए तैयार हो क्या? हाँ है। यदि ये चारों चीजें आपके अंदर है, चारों खूबी आपके अंदर है, तो welcome to among trader community. इस कम्युनिटी में आपका स्वागत है और अब आपके जीवन का बदलाव जो है आपके हाथों में है और अब से आपके जीवन की एक नई दिशा, एक नई शुरुआत होने वाली है। I hope कि ये psychology की क्लास आपको बहुत ज्यादा पसंद आई होगी और इससे आपको बहुत कुछ क्लियर हुआ होगा। और मैं कह रहा हूं अपनी जुबान से, समझना ध्यान से, कि बाकी कोर्स एक तरफ, ये वाली क्लास एक तरफ, ये 80% है। मेरी बात को लिख के रख लेना, आज नहीं समझोगे तो आगे आने वाले एक साल में समझ जाओगे, दो साल में समझ जाओगे, लेकिन बिना समझे इस बात को, इस क्लास को बिना समझे आप ट्रेडर बन ही नहीं सकते। ये मैं आपको लिखित में दे सकता हूं क्योंकि पर्सनली मैंने भी इसे फील कर लिया है, मैं भी इस चीज को समझ चुका हूं कि psychology सबसे इंपॉर्टेंट है ट्रेडिंग जर्नी के अंदर। चलिए, तो इतनी बात समझ गए होंगे। अभी हम वही चीज फिर से, आप यदि हमारे टेलीग्राम ग्रुप से नहीं जुड़े हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जुड़ जाइए, ताकि ऐसे ही मजेदार वीडियो पोटेंशियल जिनमें हो, जो आपको आगे बढ़ाए, आपकी लाइफ चेंज कर दे, ऐसे वीडियो आपको मिलते रहेंगे वहां पर। इसके बाद यदि अभी तक डीमेट अकाउंट नहीं है, फ्री डीमेट अकाउंट का लिंक दे रखा है नीचे, जल्दी से जाइए और डीमेट अकाउंट खुलवा लीजिए, क्योंकि अगले 10 से 15 दिन में कुछ कमाल की चीज होने वाली है, बार बार कह रहा हूं। और जो इतना प्यार दे रहे हो ना, थोड़ा सा उसको अब और बढ़ा दो, वीडियो को शेयर करो, वायरल करो। इसके बाद कॉमेंट बॉक्स में क्या ये 600 700 कॉमेंट 800 कॉमेंट आ रहे हैं यार, वीडियो तो इतने सारे लोग देख रहे हैं, जरा हजार दो हजार कमेंट तो करो कि वीडियो कैसे लग रहे हैं, तब तो मेरे अंदर और एनर्जी आए और इसी एनर्जी के साथ मैं घंटे घंटे की वीडियो बनाऊं। कई लोग लिखते हैं ना कि सर आप एक घंटे नहीं दो घंटे के भी वीडियो बनाओगे तो हम देखेंगे। वहीं से आती है इतने एनर्जी कि मैं इतने बड़े बड़े वीडियो आप लोगों के लिए बना पा रहा हूं और ऐसे ही वीडियो मैं बनाते रहूंगा। चलिए तो अगले वीडियो में हम फिर मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।